सब्र रख, तेरी कदर उसे वक्त बताएगा। नंबर एक, अति सुंदर होने के कारण सीता जी का हरण हुआ। अति अहंकारी होने के कारण रावण का वध हुआ और अति दानवीर होने के कारण राजा बलि का सब कुछ खत्म हो गया। इसलिए हमेशा याद रखिए कि किसी भी चीज़ की अति सही नहीं होती। नंबर दो, समझदार इंसान वो नहीं जो ईंट का जवाब पत्थर से दे। समझदार इंसान वह है जो उस फेंकी हुई ईंट से अपना आशियाना बना ले। नंबर तीन, अगर आप उस इंसान की तलाश कर रहे हैं जो आपकी ज़िंदगी बदलेगा तो आप आईने में देखिए, क्योंकि आपके अलावा इस दुनिया का कोई भी इंसान आपकी ज़िंदगी नहीं बदल सकता। नंबर चार, हिम्मत मत खोना मेरे दोस्त, क्योंकि अभी बहुत दूर जाना है। जिसने कहा था तेरे बस का नहीं, उन्हें भी कुछ करके दिखाना है। नंबर पाँच, मेहनत सीढ़ियों की तरह होती है और भाग्य लिफ्ट की तरह होती है। लिफ्ट कभी भी बंद हो सकती है, लेकिन सीढ़ियाँ हमेशा ऊंचाई की ओर जाती हैं। नंबर छः, जिन्होंने मुझे ठुकरा दिया, मेरा वक्त देख कर मैं कसम खाता हूँ, एक दिन ऐसा वक्त लाऊंगा कि मुझसे मिलना पड़ेगा उन्हें वक्त लेकर। ना यार बड़ा ना प्यार बड़ा, ज़रूरत के समय जो काम आए वह इंसान बड़ा। नंबर आठ, इंसान का असली चरित्र तब सामने आता है जब वह नशे में होता है, चाहे वह नशा शराब का हो, पैसे का हो, पद का हो या रूप का हो। नंबर नौ, देर से बनो लेकिन ज़िंदगी में कुछ बनो ज़रूर, क्योंकि समय के साथ ज़माना खैरियत नहीं हैसियत पूछता है। नंबर दस, अगर आप ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं तो तीन चीज़ें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं, लक्ष्य, कठिन परिश्रम और धैर्य। नंबर ग्यारह, बुद्धिमान इंसान कभी भी इतिहास नहीं रचा करते। इतिहास रचने के लिए थोड़ा सा पागलपन बनना पड़ता है। नंबर बारह, अगर आपको लगता है कि आपका कोई भी दुश्मन नहीं है तो थोड़ा सा कामयाब होकर दिखाइए, आपके सामने दुश्मनों की कितनी बड़ी फौज तैयार हो जाएगी। नंबर तेरह, जिस प्रकार पतझड़ के बिना पेड़ पर नए पत्ते नहीं उगते, उसी तरह कठिनाई और संघर्षों के बिना किसी के भी अच्छे दिन नहीं आते। नंबर चौदह, किसी ने क्या खूब पूछा कि जब भगवान हर जगह है तो मंदिर क्यों जाते हो, तो मैंने जवाब दिया, जब किताबों में ही सब कुछ है तो स्कूल क्यों जाते हो।